हेलो फ्रेंद्स, वेलकम ट्विटलेज अकेडमी, CMPDI कोल इंडिया का टेस्ट सीरीज, जो है अन्लाइन टेस्ट सीरीज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि आप लोग का बहुत ज्यादा डिमांड था, मैसेज आ रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे, तो असिस्टेंट ड्रिलर ट्रेंडी मेकेनिकल इंजिनिरिंग का सिर्फ एक टेस्ट सीरीज हैगा, टेकनिकल प्लस नॉन टेकनिकल दोनों रहेगा, तो आप ट्विटलेज अकेडमी के अप्लिकेशन अगर डाउनलोड नहीं किये होंगे, तो प्ले स्टोर या एपल स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं यह हमारे ट्विटलेज अकेडमी का अप्लिकेशन पे ही ओनलाइन टेस्ट सीरीज होने वाला है, और कूर्स रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं या फिर वाट्सब कर सकते हैं, तो इस वीडियो में आपको हम टेस्ट सीरीज बताएंगे और इसका टाइम टेबल क्या रहेगा, कब कौन सा टेस्ट होने वाला है, और एक्जाम आपका कब हो सकता है, और प्राइस क्या रहेगा, इस सब चीज टीटियल में बात करेंगे, तो आगे वीडियो को कंट्नियू जरू देखें, तो यह टेट जो है, 31-3-2-4-21 से कब हो सकता है, तो देखें, 11 अप्रेल को आप लोगों को पता है, कि एक एक्जाम है, CMPDI का असिस्टेन साइंटिफिक, जुनिया साइंटिफिक असिस्टेन का है, जो 11 को है, और उसके बाद जो संडे आएगा, वो 18 अप्रेल आएगा, जो कि इस पे हम लोग उमीद कर सकते है, कि असिस्टेन्ट ड्रीलर का हो जाए, लेकिन बहुत कम चांसे से नहीं होने वाला है, 18 अप्रेल को भी, और उसके बाद 24 अप्रेल संडे है, उसमें भी एक CMPDI का टेस्ट, सोरी, टेस्ट एक्जाम जो है, वो एक डेट आया है, जो री एक्जाम होने वाला है, दुसरे किसी पोस्ट के लिए, तो इस तिन भी नहीं हो सकता, तो इसके बाद का जो संडे हैगा, मेब फर्स्ट विक में आपका एक्जाम हो सकता है, मतलब ज्यादा चांसे से, बट हम इसके 18 अप्रेल को ही चांसे लेकर चलेंगे, और इस हिसाब से ही प्रिप्रेशन आप लोगों रखा गया है, जो कि 249 इसकी प्राइस है, और टेस्ट स्टार्ट होने तक, जैसे 31st मार्च को टेस्ट स्टार्ट हो रहा, तो 31st मार्च तक इसका जो प्राइस रहेगा, सिर्फ 199 रहेगा, तो जल्दी से अप्लिकेशन डाउंड नहीं किये होंगे, तो डाउंड किजे, और टोपिक वाज जो टेस्ट रहेगा, वो 40 कोस्टन रहेगा सभी टोपिक से, तो यहां देखेंगे, दो जगा टेस्ट होगा, एक अनलाइन टेस्ट स्रीज आपके बैच में बनेगा, जैसे आप टेस्ट स्रीज जोईन करते हैं, तो आपको एक बैच भी बनेगा, उस बैच म एक डेट रहेगा, उस डेट पे टेस्ट असाइन होगा, और 24 आपको टेस्ट देना होगा, इनकेस आप टेस्ट यहां पे नहीं दे पाएं, तो आपका वही सेम टेस्ट यहां पे आपके कूर्स में अपलोड हो जाएगा, जो कि अनलिमिटेड टाइम्स आप कभी भी दे सक जो CMPDI का सेंपल पेपर आया है, उससे हमने सिलेवर्स को समझा है किस तरह से कोश्चन होगा, कि क्या लेबल रहेगा, उस लेबल के हिसाफ से ही आपका टोटल टेस्ट स्रीज डिजाइन किया गया है, उसी तरह केस से रहेगा, तो इसी तरह से आप क्या करेंगे, इस डेट कोई भी एक्जाम हो, तो उसके लिए काफी यूजफुल रहेगा, तो भी आप जोइन करके अच्छे से एक महिना के अंदर प्रिप्रेशन कर सकते हैं, अब देखेंगे, अब इसके आईसे टेस्ट सीरीज है, आप फूल लेंट टेस्ट की बात करते हैं, टॉपिक वाइज आप समझ लिए, दस टेस्ट होने वाला है, दस टॉपिक पर जो की सिलेबस में दिया गया है, उसी के अक्वर्डिंग, फूल लेंट टेस्ट जो होगा, 11 अप्राइल को चालू होगा, टेस्ट वन जो होगा, फूल लेंट टेकनीकल होगा, सिर्फ इसमें, और 100 कोश्चन र और उसके बाद जो टेस्ट 4 होगा, टेकनीकल, प्लस नोन टेकनीकल, 100 प्लस 50, 150 कोश्चन रहेगा, और 15 तारीक को जो टेस्ट 5, जो फूल लेंट टेस्ट होगा, टेकनीकल का, उसमें सिर्फ 100 कोश्चन रहेगा, तो आपको पता है, सिलेबस को ग्वर्डिंग की टेकनीकल से 100 question और non-technical से 50 question आने वाला है और इसमें negative marking नहीं रहेगा आगे अगर admin card आता है उसमें कहीं लिखा रहेगा कि negative mark रहेगा तो हम इसको इसमे negative mark भी इसमें दे देंगे ओके तो तो 15 April को हमारा test complete हो रहा अगर बहुत जल्ली ग्याम हो भी जाया जो कि उमीद नहीं है तो 18 अपरिल को आपका ग्याम होगा और यह से आगे जाने वाला है मतलब में फर्स्ट वीक में हम लोग उमीद कर रहे हैं तो टेस्ट का time अगर increase होगा तो इससे ज्यादा और भी आपको test provide किया जाएगा और वह जितना test है जैसे यहाँ 24 hour यहाँ पे आप test दे देंगे उसके बाद यहाँ टेस्ट जो है आपके course में upload हो जाएगा पूराने student को पता है तो आपके जो course में जो upload हो जाएगा यहाँ पे right side में आपको जो दिया गया है time table वहाँ पे दीख जाएगा आपको तो वहाँ पे जो upload होगा उसको unlimited time आप attempt कर सकते हैं और मैं आपको suggest करूँगा कि यहाँ पे पहले test दीजिए batch में उसी time पे है ठीक है उसके बाद आप अपने course में test को दीजिए और jam से पहले एक test को at least three times कम से कम तीन बार test को solve करके जाएगे test दीजिए एक बार question analysis कि किजिए क्या गलती हुआ उसको check किजिए फिर basic concept को पढ़िए और उसके बाद फिर से re-attempt किजिए question को फिर से मतलब solve किजिए उस test को तो तीन बार कम से कम अगर आपके पास time है तो एक test को आपको 5-5 बार solve हो जाना चाहिए एक question का answer जो है वो आपको समझना भी है और जुन अच्छे तरीके से तो आप लोग यहां पर देख लिए कि डेली टेस्ट होने वाला है एक समार्च से तो आप लोग टेस्ट के लिए प्रिपेर हो जाएए जल्दी से जल्दी अप्लिकेशन डावलोड नहीं कियोंगे डाउनलोड कर लिजिए और टेस्ट जाइन करके आप आपका प्रिपेशन हो पाएगा और यह जो डिस्काउंट है 50 रुपय का 199 में जो मिल रहा इसका अफाइदा उठाए और जल्दी से जल्दी जॉइन कर जिए 199 में नहीं तो उसके बाद 249 में आप जॉइन कर सकते हैं और अपने दोस्तों के भी जो भी एक्जाम के प्रिप हो तो आप कॉल कर सकते हैं कॉर्स रिलेटेड कुछ क्वेरी हो तो आप कॉल या वट्सप पर कर सकते हैं तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो